Hello everyone, आज का हमारा कंटेंट है माप और तोल। माप और तोल जो टॉपिक है इसमें भी तीन बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। पहला बिंदु है भार की इकाइयों में संबंध। भार की इकाई होती क्या है? जैसे किलोग्राम, ग्राम वगैरह होती हैं, वो भार की इकाइयाँ, उनमें जो संबंध होता है वो कैसे ज्ञात करते हैं, किलोग्राम को ग्राम में कैसे चेंज किया जाता है, hectagram में कैसे चेंज किया जाता है, इन सभी पर चर्चा करेंगे। ऐसे ही जो लंबाई की इकाई है उनमें संबंध ज्ञात करेंगे। लंबाई की इकाई मतलब किलोमीटर, मीटर वगैरह जो भी है, मिलीमीटर वगैरह। और धारिताओं की इकाइयाँ तीसरा बिंदु है, धारिताओं की इकाइयों में संबंध। धारिताओं की इकाई मतलब litre, मिलीलीटर, सेंटीलीटर, ये जो है इनमें रिलेशन आज फाइंड करेंगे। तो सबसे पहला जो पॉइंट है हमारा वो है भार की इकाइयों में संबंध। भार की जो स्टैंडर्ड यूनिट है, जो भार की मानक इकाई है, वो होती है ग्राम, जिसको जीएम से रिप्रेजेंट करते हैं। और जो लंबाई की इकाई है उसको मीटर में लेके चलते हैं, और जो धारिता की होती है उसको litre में लेके चलते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले मैं चर्चा करता हूँ भार की इकाइयों में संबंध। तो जो भार की इकाई है उनमें ये जो भार की इकाई है, जो आपको मानक इकाई मिल रही है ग्राम, इससे तीन तो बड़ी होंगी और तीन छोटी होंगी। तो बड़ी इकाई को छोटी में कैसे बदले या छोटी इकाई को बड़ी में कैसे बदले, एक दूसरे में कन्वर्ट कैसे करें, ये आज सीखेंगे। तो सबसे पहले मैं इसकी टेबल बनाता हूँ। जो भार की इकाइयाँ हैं वो क्या क्या है, kg यानी किलोग्राम, hectagram, decagram, ग्राम, decigrams, उसके बाद है सेंटीग्राम और लास्ट में मिलीग्राम mg। ठीक है, ये आपको ये जो सात इकाई है ना, ये याद रखनी है, जिसमें ये तो बेसिक है, ठीक है, मतलब स्टैंडर्ड यूनिट है, मानक इकाई है भार की। अब इससे तीन तो बड़ी है ये वाली, और ये तीन वाली, ये तीन छोटी वाली है। ठीक है, तो इनमें सभी में, सभी में मतलब इन दोनों के बीच में, इन दोनों के बीच में, इन दोनों के बीच में, ऐसे ऐसे दो दो के बीच में दस दस का आप रिलेशन याद रखोगे। यहां भी दस का, यहां भी दस का, यहां भी दस का, यहां भी दस का। इधर लेफ्ट साइड तो हैं बड़ी इकाइयां, और जैसे जैसे राइट साइड चलेंगे तो इकाइयां छोटी होती जाएंगी। ठीक है, तो जब भी ध्यान रखना इस बात का, बड़ी इकाई से छोटी इकाई की तरफ जाएंगे तो गुणा करेंगे, बड़ी इकाई से छोटी इकाई की तरफ जाएंगे तो गुणा करेंगे, और इसका अपोजिट छोटी इकाई से बड़ी इकाई की तरफ आएंगे तो भाग करेंगे। ठीक है, बड़ी इकाई से छोटी इकाई की तरफ जाएंगे तो गुणा करेंगे और छोटी इकाई से बड़ी इकाई की तरफ आएंगे तो भाग करेंगे, ठीक है। मेन चीज ये है और ये सीक्वेंस से आपको याद रखनी है, kilogram, hectogram, decagram, gram, decigram, centigram और मिलीग्राम। एक एग्जांपल लेते हैं। अगर मेरे को पांच हजार तिहत्तर, ये मेरे को decagram दे रखा है, पांच हजार तिहत्तर decagram को चेंज करना है, किस में करना है? सेंटीग्राम में। कितने सेंटीग्राम के बराबर होगा ये मेरे को फाइंड करना है, ठीक है। तो उसके लिए देखो हमको जो संख्या दे रखी है वो किस इकाई में है और जाना किस इकाई में है, ये दो चीजें आपको ध्यान रखनी है। कौन सी इकाई दे रखी है आपको? decagram दे रखी है। decagram दे रखी है मतलब यहां पे उंगली रख लो, इसको छुपा लो, ठीक है। और जाना कहां पे? सेंटीग्राम। सेंटीग्राम कहां है? इधर है कि इधर है? पहले ये चेक करो, सेंटीग्राम इधर है, ये रहा सीजी सेंटीग्राम, ठीक है। तो इधर आ रहे हैं ना इस डायरेक्शन में, यहां पे हम बैठे हैं और जाना है राइट साइड, और राइट साइड आ रहे हैं तो मल्टीप्लाई करना होगा, ठीक है। तो गुणा करेंगे हम किसको? ये जो संख्या दे रखी है पांच जीरो सात तीन, इसको किससे गुणा करेंगे? यहां पे थे और मेरे को यहां पे आना है, अब इसको छुपा लो। तो इन दोनों के बीच में कितनी बार दस आ रहा है, मतलब जीरो काउंट कर लो आप। जीरो कितनी है? एक ये, एक ये और एक ये, तीन है, एक ये, एक ये और एक ये, तीन जीरो वाला मतलब हजार, तो इसको हजार से गुणा कर दो। अब ये जो पांच हजार तिहत्तर decagram था ये किस में आ गया? सेंटीग्राम में आ गया, मतलब पांच हजार तिहत्तर decagram पांच जीरो सात तीन जीरो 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 सेंटीग्राम के बराबर होगा, ठीक है। एक एग्जाम्पल और लेते हैं, जैसे सात तीन दो नौ आठ चार मिलीग्राम है, ठीक है, इसको चेंज करना है hectagram में। अब ये जो संख्या है ये इसकी इकाई क्या रखी है आपको? मिलीग्राम, मतलब यहां पे हम बैठे हैं, मिलीग्राम पे उंगली रख लो, मिलीग्राम यहां पे हम हैं और जाना कहाँ है? hectagram में। अब hectagram देखो किधर है, hg यहां पे है, यानी इस साइड आ रहे हैं चल के, इस साइड, और इस साइड आते हैं लेफ्ट साइड, तो डिवाइड करते हैं, भाग करेंगे, ठीक है। किसमें? ये जो संख्या दे रखी है इसमें करेंगे, सात तीन दो नौ आठ चार में भाग करेंगे। किससे भाग करेंगे? हम कहाँ थे? एम जी पे, यानी यहाँ पे बैठे थे, और जाना कहाँ पे? hg पे, hg को भी छुपा लो। अब इनके बीच में देखो कितनी जीरो आ रही है, अब इनके बीच में ये मैंने टिक कर दिया, ठीक है। अब इनके बीच में काउंट करो, एक दो तीन चार पांच, यानी पांच जीरो वाले से भाग करना है, एक दो तीन चार पांच।
अब इसका जो उत्तर आएगा वो उत्तर कैसे आएगा, नीचे पांच जीरो है तो पांच अंक छोड़ के पॉइंट लगा दो, एक दो तीन चार पांच, यहाँ पे पॉइंट, यानी सात पॉइंट तीन दो नौ आठ चार hectagram के बराबर आएगा इतना mg, इतना मिलीग्राम, ठीक है। इस तरीके से आपको क्वेश्चन सोल्व करने हैं। मेन चीज दो हैं, क्या, एक तो आपको टेबल का sequence K G, H G, decagram, gram, decigram, centigram, milligram, ये याद होना चाहिए सीक्वेंस से, क्रम से, ठीक है। अच्छा, दूसरा डायरेक्शन, बड़े से छोटे में जाएंगे तो मल्टीप्लाई मतलब गुणा, और छोटे से बड़े में आएंगे तो इसका अपोजिट डिवाइड भाग, ठीक है। फिर आपसे इस टाइप से कैसे भी कोई भी क्वेश्चन करवा ले, आप तुरंत चेंज कर सकते हो, ऐसे मैं उम्मीद करता हूं, ठीक है। तो ये थी भार की इकाइयों में संबंध। अगर आपको ये अच्छे से पल्ले पड़ गई, ये अच्छे से समझ में आ गई, तो इनमें कभी भी दिक्कत नहीं होगी। कैसे नहीं होगी, इनमें थोड़ा सा अंतर है, जो लंबाई की इकाई है ना वो मीटर में होती है, ठीक है। तो लास्ट में जहां पे हमने ग्राम लिखा है ना, उस ग्राम को हटाना है और मीटर को बिठाना है, ठीक है। तो यहाँ पे टेबल क्या बनेगी दूसरे पॉइंट के लिए, kilometre, hectometre, decametre, metre, decimetre, centimetre, millimetre, ठीक है। यानी जहां पे ग्राम था वहां पे आपको क्या लिखना है, केवल और केवल मीटर लिखना है, ठीक है। तो अब यहां पे सेम प्रोसेस वही है, इनके बीच में दस दस का रिलेशन है, ठीक है। ये बड़ा इधर जाएंगे छोटा, बड़े से छोटे में आएंगे तो गुणा, और छोटे से बड़े में आएंगे तो भाग करेंगे, ठीक है। अगर आपको बोला जाए सात हजार सात नौ पांच आठ, ठीक है, इस सेंटीमीटर, इतने सेंटीमीटर को किस में चेंज करो, इसको चेंज करो आप डेकामीटर में, किसमें, डेकामीटर में, capital D deca, small D deci, ठीक है। इसको डेकामीटर में कन्वर्ट करवा रहे हैं तो कितने डेकामीटर के बराबर आएगा। अब देखो हमको जो संख्या दे रखी है उसकी इकाई क्या है, सेंटीमीटर, सात नौ पांच आठ, ये सेंटीमीटर है, ठीक है। सेंटीमीटर कहाँ है, यहाँ पे, यानी हम यहाँ पे बैठे हैं तो यहाँ पे उंगली रख लो। और जाना कहाँ है हमको, डीएम, डेकामीटर, डेकामीटर किधर है, यहाँ पे है, ठीक है। तो इधर आएंगे ना, यहां से चल के इधर आएंगे और ये डायरेक्शन में डिवाइड हो रहा है इस डायरेक्शन में, तो हमको भाग करना होगा। किससे भाग करेंगे, यहां पे बैठे थे और हमारा टारगेट क्या है, डीएम, तो जहां पे हम हैं और जहां पे हमको जाना है उन दोनों के बीच में देख लो कितनी जीरो आ रही है, तीन जीरो आ रही है, एक दो तीन, यहाँ पे थे हम, ठीक है। तो तीन जीरो वाला मतलब एक हजार, एक हजार से भाग कर दो, सात पॉइंट नौ पांच आठ डेका मीटर, ये इसका आंसर होगा, ठीक है। सेम ऐसे ही करना है तीसरा वाला, उसमें क्या चेंजमेंट करोगे, जहां पे मीटर था वहां पे litre कर दो बस, तो तीसरे के लिए टेबल क्या बन जाएगी? धारिता के लिए kilo litre, hecto litre, deca litre, litre, deci litre, centi litre, milli litre, ठीक है, एमएल, सभी में 10-10 का अंतराल, ठीक है। इधर बड़ी इधर छोटी, बड़े से छोटे में जाएंगे तो गुणा, छोटे से बड़े में आएंगे तो भाग, ठीक है। एक इसका भी एग्जांपल लेते हैं, दो चार नौ, और ये आपको दे दिया hectolitre, इसको कन्वर्ट करना है किसमें? मिलीलीटर में, ठीक है। अब दो चार नौ hectolitre दे रखा आपको, hectolitre यहां पे है, यानी हम यहां पे बैठे हैं और हमारा टारगेट क्या है? एमएल। एमएल किधर है? इधर तो नहीं है, इधर है क्या? ये रहा, यानी इस डायरेक्शन में आएंगे तो गुणा करेंगे, तो इसको गुणा करो किससे? टारगेट को भी छुपा लो। अब देखो इनके बीच में जीरो कितनी है, एक दो तीन चार पांच, ठीक है, तो पांच जीरो वाले से गुणा कर दो तो उत्तर आएगा दो चार नौ पांच बार जीरो, और यूनिट लगा दो किस में जा रहे थे? एमएल, ये इसका आंसर होगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए और कमेंट भी कीजिए, मेरे को फीडबैक दीजिए। Thank you.